Hello my dear students, good morning. आज हम 7.3 का नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे और जैसा कि आप देख रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर 10 यहाँ पे बोल रहा बाबू कि साइन के पावर फोर का integration ज्ञात करो। ये सवाल आईएससी 2021 में आ रहा है, मेरे तरफ से गेसिंग है कि साइन के पावर फोर का integration ज्ञात करो। तो हम आपको एक फार्मूला जानते हैं कि x के पावर m के होल पावर n हो तो पावर पावर में गुना होता है। ये मेरे को फार्मूला याद है, आपको भी याद होगा, बचपन में आप इस चीज़ को पढ़े थे। तो आप मुझे बताना दो, साइन के पावर फोर को मैं साइन स्क्वायर के होल स्क्वायर लिख सकता हूँ? आप कहोगे यस सर। मेरा पहला स्टेप कि साइन के पावर फोर को मैं साइन स्क्वायर के होल स्क्वायर लिखूंगा। अगर यहाँ पे साइन के पावर सिक्स होता है तो यहाँ पे लिखते साइन स्क्वायर के होल क्यू लिखते, ठीक है। चलो पहला स्टेप आप समझ गए। दूसरा स्टेप में हम एक फार्मूला जानते हैं कि one minus cos two x बराबर टू साइन स्क्वायर एक्स होता है। वन मिनट वेट करो, मैं दिखाता हूँ। देखो one plus cos two x बराबर टू कॉस स्क्वायर एक्स होता है। तो कॉस स्क्वायर का फॉर्मूला क्या आएगा, ये दो गुना में है तो कहाँ जाएगा, भागा में। इसका मतलब आज के बाद रट्टा मार लेना कि कॉस स्क्वायर आएगा तो प्लस आएगा। पहला बात, कॉस स्क्वायर आने पे यहाँ पे प्लस आएगा। और दूसरी खासियत है एक्स रहेगा तो टू एक्स, यहाँ पे टू एक्स रहेगा तो फोर एक्स, यहाँ पे सिक्स एक्स रहेगा तो यहाँ पे बारह एक्स, यहाँ पे सोलह रहेगा तो यहाँ बत्तीस। दूसरा step, one minus cos two x बराबर टू साइन स्क्वायर एक्स, ये ओरिजिनल फार्मूला होता है। One minus cos two x गुना में कहाँ आएगा, भागा में, तो साइन स्क्वायर। एक में इसमें भी खासियत है कि यहाँ पे एक्स रहेगा ना बब्बू तो यहाँ पे टू एक्स लिखना है, यहाँ पे थ्री एक्स रहेगा तो सिक्स एक्स, यहाँ सोलह तो यहाँ बत्तीस, ठीक है। और एक बात का हमेशा याद रखना, जब माइनस रहे तो साइन स्क्वायर आएगा, प्लस आए तो कॉस स्क्वायर आए, कॉस स्क्वायर दिखे डायरेक्ट लिखो वन प्लस, और साइन स्क्वायर दिखे डायरेक्ट लिखो वन माइनस, ठीक है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे हमने फार्मूला को लिख दिया है कि one minus cos two two x बराबर टू साइन स्क्वायर एक्स होता है, बट मुझे किसका फार्मूला चाहिए बाबू, साइन स्क्वायर एक्स का। तो साइन स्क्वायर एक्स का फार्मूला देखो, one minus cos two x, ये दो गुना में कहाँ है, भागा में। हम आपसे पूछेंगे कि one minus cos two x बटा टू क्या है, तो आप कहोगे साइन स्क्वायर का फार्मूला है। हम कहेंगे ये स्क्वायर कहाँ से आया, तो आप कहोगे सर ऊपर स्क्वायर है, ऊपर स्क्वायर, छोटी ब्रैकेट है, छोटी ब्रैकेट, और साइन स्क्वायर का फार्मूला होता है one minus cos two x बटा टू। यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अगला स्टेप, अगला स्टेप में देखेंगे बाबू, इसका मतलब ऊपर वाला का भी स्क्वायर होता है, नीचे वाला का स्क्वायर। तो ऊपर वाला का स्क्वायर तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर जाएगा, बट नीचे वाला का स्क्वायर दो का स्क्वायर कितना, चार, ठीक है। ये भी समझ में आ गया। अगला स्टेप, अगला स्टेप में एक बट्टा चार कांस्टेंट कांस्टेंट कहाँ, बाहर। यहाँ पे समझने वाला बात है, एक बट्टा चार कांस्टेंट कांस्टेंट बाहर। यहाँ पे हमने एक बड़ी ब्रैकेट दिया है बाबू, और यहाँ पे integration है बाबू, integration दिया, और यहाँ पे हम एक मंझली ब्रैकेट दिया। फिर से वन बट्टा फोर कांस्टेंट कांस्टेंट कहाँ, बाहर। जब कांस्टेंट बाहर लिखेंगे तो बड़ी ब्रैकेट यूज करेंगे, फिर integration है, integration यूज करेंगे, फिर मंझली ब्रैकेट है, इसको तोड़ो। ए माइनस बी के होल स्क्वायर क्या होता है, तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर होता है बाबू ए स्क्वायर Minus two A B, B के जगह पे क्या है कॉस टू एक्स। फिर से समझेंगे, A square minus two A B plus क्या होता है बी स्क्वायर, बी के जगह पे क्या है कॉस, तो कॉस का स्क्वायर करेंगे तो लिखेंगे ऐसे कॉस स्क्वायर टू एक्स। अब यहाँ पे मंजिल ब्रैकेट, मंजिली ब्रैकेट के बगल में डी एक्स, फिर बड़ी ब्रैकेट, यहाँ तक सही है। फिर से ए माइनस बी के whole square A square minus two A B plus क्या बी स्क्वायर, ठीक है, और सही है। अब देखो अभी हम इसको integration नहीं करेंगे। देखो एक बटा चार है दोस्त, एक बटा चार बड़ी ब्रैकेट बड़ी ब्रैकेट integration integration मंजिली ब्रैकेट मंजिली ब्रैकेट। बोलो एक का स्क्वायर क्या होगा एक माइनस, इसको शॉर्ट करेंगे, दो से गुना करो तो टू कॉस टू एक्स। फिर इसको आप बताओ कॉस स्क्वायर, कॉस स्क्वायर दिखे तो फॉर्मूला क्या लिखना है one plus cos two x. यहाँ पे टू एक्स रहेगा तो यहाँ पे फोर एक्स लिखना है, यहाँ पे दो है क्या नहीं तो यहाँ पे दो लिखना है। मंजिली ब्रैकेट, उसके बगल में डी एक्स, उसके बगल में बड़ी ब्रैकेट। आप नहीं समझे तो फिर से यहाँ पे समझाते हैं। देखो कॉस स्क्वायर का formula one plus cos two x बटा टू होता है बाबू, बट यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे टू एक्स लिखा गया। अगर यहाँ पे टू एक्स रहेगा तो यहाँ पे फोर एक्स, यहाँ पे बारह एक्स रहेगा तो यहाँ पे चौबीस एक्स, ठीक है। तो उसी तरह से देखो बाबू कॉस स्क्वायर का formula one plus cos four x बटा टू, यहाँ फोर एक्स क्यों हुआ क्योंकि यहाँ टू एक्स है तो टू एक्स का दुगना फोर एक्स होता है। यहाँ पे टू एक्स कब होता है जब यहाँ पे एक्स होता है, ठीक है। अब अगला स्टेप हम लोग समझेंगे बाबू, integration करेंगे। देखो एक बटा चार कांस्टेंट कांस्टेंट बाहर दे दिए, अब ये बड़ी ब्रैकेट देना है, ठीक है, और integration करना। वन का integration एक्स होता है, हम बताए थे ना एक्स क्यों होता है, वन का integration एक्स होता है, टू का integration टू एक्स होता है, थ्री का integration थ्री एक्स होता है, फोर का integration फोर एक्स होता है, फाइव का integration फाइव एक्स होता है, ठीक है। तो वन का integration एक्स माइनस का माइनस, दो कांस्टेंट कांस्टेंट बाहर, कॉस का integration, कॉस का integration साइन, integration में एक्स के गुणांक कहाँ भागा में, कितना गुणांक है दो, भागा में, प्लस है प्लस। देखो one by two constant constant बाहर। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज करते हैं, अगर आप यहाँ पे कंफ्यूज करते तो मेरा पहले वाला वीडियो आप प्लीज़ देखा करो भाई। One by two constant constant बाहर, मतलब one by two constant constant को बोले भैया एक्सक्यूज मी, तो एक्सक्यूज मी का बाहर हो गया, तो वन बाई टू कांस्टेंट बाहर। वन का integration क्या होता है एक्स, प्लस है प्लस देंगे, कॉस का integration साइन फोर एक्स, और integration में एक्स के गुणांक भागा में, छोटी ब्रैकेट बड़ी bracket plus C. Plus C क्यों? क्योंकि integration खत्म हुआ। बट आपको यहाँ पे समझ में नहीं आया, मैं समझाता हूँ। देखो one by two constant constant बाहर, जब वन बाई टू बाहर आ गया तो क्या बचा वन प्लस कॉस, तो वन का integration एक्स होगा, प्लस से प्लस देंगे, कॉस का integration साइन, integration में एक्स का गुणांक भागा में। हम पूछेंगे ये चार कहाँ से आया, तो एक्स का गुणांक भागा में। अब हम कहेंगे दो कहाँ गया, तो आप कहोगे sir one by two constant constant बाहर।
आपका इस सवाल का यही उत्तर है दोस्त। अगर इस सवाल में आप एक स्टेप और बढ़ाना चाहते हो तो एक स्टेप ऐसे बढ़ाओगे, फोर से गुना करोगे तो एक्स बटा फोर होगा, माइनस है ये टू टू कटेगा दोस्त, फिर चार से गुना होगा तो यहाँ पे लिखेंगे साइन टू एक्स बटा फोर लिखेंगे ना बाबू। यहाँ पे देखना एक बटा एक बटा दो से सिर्फ इसमें गुना होगा तो चार दूनी का कितना आठ, आठ को एक्स से गुना करेंगे तो एक्स बटा आठ प्लस चार दूनी का आठ, आठ चौका क्या बत्तीस, साइन फोर एक्स बटा क्या बत्तीस। इस सवाल का यही उत्तर है। और भी एक स्टेप इसका बढ़ सकता है, मतलब इसका इसका भिन्न का जोड़ आप बना सकते हो, बट इसका इसका भिन्न का जोड़ नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि इसका एंगल टू एक्स है, इसका एंगल फोर एक्स है, जिसके कारण नहीं बनेगा। बट इसका फाइनली अगर मैं उत्तर की बात करूं तो देखना चार दूनी का आठ, दो गुना एक्स टू एक्स, एक्स कितना आप थ्री एक्स बटा कितना आठ, फिर क्या बचेगा sine sine two x by क्या फोर, फिर क्या बचेगा साइन फोर एक्स वाई क्या बत्तीस प्लस सी। इस सवाल का ये भी उत्तर है, इस सवाल का ये भी उत्तर है, इस सवाल का ये भी उत्तर है। लेकिन बाबू आप एग्जाम में वैसे उत्तर करना जो आपके लिए अच्छा हो, ठीक है। इस सवाल का ये उत्तर देना ना बाबू, एक बट्टा एक्स बट्टा फोर माइनस यहाँ से गुना कर दिए तो एक्स बटा फोर गुना कर देंगे तो एक्स बटा फोर प्लस चार दूनी आठ, एक्स में गुना करेंगे आठ से तो एक्स बटा आठ प्लस चार दूनी आठ, आठ चौका बत्तीस प्लस इस सवाल का यही उत्तर है, ठीक है। अगर आपको मन है तो इस स्टेप को भी आप आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 7.3 का क्वेश्चन नंबर ग्यारह है बाबू। देखो कॉस के power four two d x का integration क्या होगा। यहाँ टू एक्स रहे चाहे सिक्स एक्स रहे चाहे बारह एक्स रहे चाहे कुछ भी रहे, ठीक है। कॉस की पावर फोर को कॉस स्क्वायर के होल स्क्वायर लिख सकते हैं, आप कहोगे यस सर। यहाँ पे हम फार्मूला लिखते हैं one plus cos two x पर formula two cos square x होता है, ठीक है। बट मुझे चाहिए कॉस स्क्वायर का फार्मूला, तो क्या होगा कॉस स्क्वायर का फार्मूला वन प्लस कॉस, यहाँ पे टू एक्स तो कितना होगा फोर एक्स, यहाँ पे दो नहीं नीचे ऊपर है स्क्वायर स्क्वायर, नहीं समझ में आया तो ये है ये है। देखो हमको एक्स है तो यहाँ पे टू एक्स है बाबू, यहाँ पे टू एक्स रहेगा तो यहाँ पे क्या लिखा जाएगा फोर एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि कॉस टू एक्स का फार्मूला होता है one plus cos four x by two, ऊपर है स्क्वायर, क्या कर दिए स्क्वायर। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अगला स्टेप, दो का स्क्वायर चार, तो एक बट्टा चार कांस्टेंट, कांस्टेंट कहाँ बाहर, फिर से दो का स्क्वायर चार, तो एक बट्टा चार कांस्टेंट, कांस्टेंट कहाँ बाहर, बड़ी ब्रैकेट integration मंझली ब्रैकेट, अब बताओ ए प्लस बी के होल स्क्वायर क्या होगा, A square plus two A B plus B square, तो कॉस का स्क्वायर कर दिए, मंझली ब्रैकेट डी एक्स बड़ी ब्रैकेट, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, एक बटा चार बड़ी ब्रैकेट integration मंझली ब्रैकेट एक का स्क्वायर एक प्लस है प्लस टू से गुना करेंगे तो टू कॉस फोर एक्स होगा, प्लस है प्लस कॉस स्क्वायर का फॉर्मूला वन प्लस कॉस, यहाँ फोर एक्स है तो यहाँ पे कितना होगा एट एक्स, क्योंकि स्क्वायर रहेगा ना तो प्लस में जाएगा, कॉस स्क्वायर रहेगा तो one plus cos, one plus cos आठ एक्स बटा टू किसका फॉर्मूला, तो ये कॉस स्क्वायर का फॉर्मूला, बगल में डी एक्स बड़ी ब्रैकेट, ठीक है। अब हम integration करने के लिए सिखाते हैं, देखो वन का integration कितना होता है एक्स, प्लस है प्लस देंगे बाबू, दो कांस्टेंट, कांस्टेंट कहाँ बाहर, कॉस का integration क्या होता है साइन, integration में एक्स के गुणांक कहाँ भागा में, प्लस है plus one by two constant, constant कहाँ बाहर, वन बाई टू कांस्टेंट कहाँ बाहर, वन का integration एक्स प्लस है प्लस कॉस का integration साइन, integration में एक्स के गुणांक कहाँ भागा में, बड़ी छोटी ब्रैकेट बड़ी ब्रैकेट प्लस के अस्सी। इस सवाल का यही उत्तर है बाबू। इस स्टेप को आप बढ़ा भी सकते हो, कैसे, तो एक्स बाई फोर प्लस चार चौ सोलह, दो से भागा कटेगा तो कितना होगा साइन के पावर फोर कितना आठ होगा ना, आठ तो होना चाहिए ना, चार, चा, दो दूनी का चार, दो बार में ही कटेगा ना बाबू, और यहाँ से चार दूनी का आठ हो जाएगा। प्लस देखो चार दूनी का, यहाँ से देखना चार दूनी का आठ, आठ को भागा देंगे एक्स में तो एक्स बट्टा आठ होगा ना, गलत तो नहीं है, चार दूनी का आठ, अठी अठी चौंसठ, यानी साइन एट एक्स बट्टा कितना चौंसठ प्लस सी। सवाल का यही उत्तर है, ठीक है, मजा आया होगा आपको। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्त टेन के पावर फोर का integration. तो टेन के पावर फोर का जब integration है तो इसको लिखेंगे tan square into tan square, क्योंकि टेन स्क्वायर टेन स्क्वायर गुना पावर जुटता है तो दो गो दो गो चार गो हो गया ना। आपका मन में खटक रहा होगा सर आप यहाँ टेन स्क्वायर के होल स्क्वायर क्यों नहीं किए, क्योंकि भाई सबका अलग अलग कॉन्सेप्ट होता है, मैं ऐसे करूँगा तो ये सवाल नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो ऐसे मैं लिख दिया। अब बताओ tan square into tan square, अब बताओ ये टेन स्क्वायर टेन स्क्वायर का फॉर्मूला था sec square x minus one d x, कोई प्रॉब्लम नहीं। टेन स्क्वायर टेन स्क्वायर का formula sec square minus one d x, किसी एक को चेंज करना है, या तो आप इसको करो या तो आप इसको करो, ठीक है। पहला दूसरा स्टेप भी आप समझ गए। अगला स्टेप इसको गुना करना था, टेन स्क्वायर को सेक स्क्वायर में गुना करेंगे, tan square sec square minus के माइनस, टेन स्क्वायर को वन में गुना करेंगे, टेन स्क्वायर डी एक्स। अब बताओ जब इसको, इसमें दो पार्ट है, एक पार्ट का नाम है tan square x into sec square x और एक पार्ट का नाम है टेन स्क्वायर। अगर पहला पार्ट को integration देंगे तो बोनस मिलेगा डी एक्स माइनस, फिर दूसरा पार्ट को integration देंगे बोनस मिलेगा डी एक्स। अब इसको हम बनाएंगे 7.2 की तरह प्रतिस्थापन विधि से, ठीक है। हम मान लेते, कुछ भी मान लेते, y बराबर हम मान लेते हैं दोस्त टेन।
Y बराबर हम क्या मान लेते हैं टेन, तो बोलो इसको मान लेते हैं समीकरण वन। आप ऐसे भी लिख सकते हो, इसको हम मान लेते हैं, ठीक है। यहाँ यहाँ पे देखेंगे दोस्त y बराबर हम मान लेते हैं टेन एक्स, क्योंकि इसका तो हम integration कर लेंगे, sec square x minus one करके इसका integration तो हम कर लेंगे दोस्त, लेकिन इसका integration कर पाएंगे क्या? नहीं। तो हम जो y मान रहे हैं इसके लिए मान रहे हैं, किसके लिए? इसके लिए हम नहीं मान रहे, हम y मान रहे हैं इसके लिए, ठीक है। तो y बराबर हम टेन एक्स माने तो y का differentiation d by d x, tan का डिफ्रेंशिएशन सेक स्क्वायर एक्स, तो डी बाई का मान सेक स्क्वायर एक्स, ये भागा में कहाँ चल जाएगा? गुना में। अब आइए समीकरण वन से बाबू, समीकरण वन में आपने टेन एक्स को क्या माना, तो आप कहोगे सर टेन एक्स को वाई, तो यहाँ पे क्या होगा वाई स्क्वायर, वेरी नाइस। फिर कहेंगे सेक स्क्वायर डी एक्स का मान, तो सेक स्क्वायर डी एक्स का मान क्या है डी वाई, ठीक है। और यहाँ पे देखना माइनस, इसके लिए हम माने थे क्या वाई, लेकिन बहुत सारे लड़के लोग ऐसे होते हैं जो टेन को वाई कर देते हैं, वाई स्क्वायर कर देते हैं, जो कि इम्पॉसिबल है, ये नहीं होगा, ठीक है। इसको हम इसके लिए नहीं माने थे तो इसका हम फार्मूला लिख देंगे। टेन स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, sec square x minus one into d x. फिर से मैं पूछना चाहूँगा, फिर से इसको टेन को, टेन एक्स को आपने वाई माना तो वाई का स्क्वायर हो गया दोस्त, और सेक स्क्वायर डी एक्स का मान क्या आ गया डी वाई, माइनस से माइनस टेन स्क्वायर को लिखेंगे sec square x minus one, बगल में क्या है डी एक्स है, बस आंसर कंप्लीट। नेहवा का डिफ्रेंशिएशन क्या है, नेहवा में एक जोड़ के जो चीज़ ऊपर वही चीज़ नीचे, माइनस सेक स्क्वायर का integration क्या होता है टेन एक्स, घेर के लिखेंगे क्योंकि माइनस है, माइनस का मतलब जेड, सेक स्क्वायर का integration टेन एक्स माइनस का माइनस वन का integration एक्स प्लस चुस्ता सी। यहाँ से y का मान, y का मान आपने y को क्या माना था टेन ना, तो y का मान यहाँ पे टेन क्यू एक्स बटा थ्री माइनस यहाँ पे हो जाएगा ये टेन एक्स माइनस माइनस यहाँ पे प्लस प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा सी सवा।